जबलपुर से आपको इस वक्त की बड़ी खबर दिखाते हैं, जहां गोलीकांड में घायल वेदिका ठाकुर ने दम तोड़ दिया है। जी हां, बड़ी खबर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं। वेदिका की मल्टी ऑर्गन हो गए थे और पहले ही फेल हो गए। आपको बता दें, घटना के बाद से लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर उन्हें रखा गया था वेदिका को, और वेदिका की रीढ़ की हड्डी में फंसी गोली नहीं निकल पाई थी। तो बड़ी खबर इस वक्त की आपको दिखा रहे हैं। निजी अस्पताल में उनका इलाज जारी था और निजी अस्पताल में वारदात के बाद से उनका इलाज चल रहा था। बिल्डर प्रियांश विश्वकर्मा ने 16 जून को उन्हें गोली मारी थी और वेदिका ठाकुर को ऑफिस में गोली लगी थी। बता दें, पुलिस ने आरोपी प्रियांश को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। तो बड़ी खबर इस वक्त की आपको दिखा रहे हैं जबलपुर से, जहां गोलीकांड में घायल वेदिका ठाकुर ने दम तोड़ दिया है। बता दें, वेदिका के मल्टी ऑर्गन पहले ही फेल हो गए थे। घटना के बाद से लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर उन्हें रखा गया था, लेकिन अभी अपडेट इसमें सामने आ रहा है कि उनकी मौत हो गई है। वेदिका को रीढ़ की हड्डी में जो गोली फंसी थी वो नहीं निकल पाई थी, जिस वजह से उनकी मौत बताई जा रही है। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता अभिषेक हमारे साथ जुड़ गए। अभिषेक, सुबह से ये खबर सामने आ रही थी कि उनकी हालत बेहद गंभीर है और इस वक्त ये खबर आ रही है कि उनकी मौत हो गई। क्या कुछ कारण डॉक्टरों ने बताया इसका?
हाँ देखिए, वेदिका की हालत बीते 10 दिन से ज्यादा से जो है वो खराब थी। घटना के बाद से ही उसकी गोली जो है रीढ़ की हड्डी में फंसी हुई थी। डॉक्टरों ने उसकी गोली जो है वही नहीं निकाल पाए, तो लगातार दिन पर दिन जो है वेदिका की हालत खराब होती जा रही थी। उसे लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर रखा गया था, लेकिन आज जिंदगी की जंग जो है वेदिका हार गई है। डॉक्टरों की अनुसार जो है वेदिका के जो मल्टी ऑर्गन थे, उसके ब्रेन ने काम करना बंद कर दिया था। बाकी जो बॉडी पार्ट्स थे वो एक एक कर कर उन्होंने काम करना बंद कर दिया था। और उसके बाद आज जो है वेदिका की मौत हो गई है। बेहद दुखद खबर है, क्योंकि प्रियांश विश्वकर्मा जो बिल्डर हैं और युवा मोर्चा के पूर्व कार्यकर्ता रह चुके हैं, उन्होंने 16 जून को अपने ऑफिस में, धनवंती नगर का जो ऑफिस है उसमें वेदिका को गोली मार दी थी। और उसके बाद वेदिका को प्रियांश अपनी कार में लेकर लगभग 3 घंटे तक जबलपुर में एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल घूमता रहा, लेकिन उसने ना तो इस बात की जानकारी वेदिका के परिवार को दी और ना ही पुलिस को दी।
जी
और उसके बाद जब वेदिका की हालत बिगड़ने लगी तो उसे जबलपुर के एक निजी हॉस्पिटल में भर्ती कराकर जो है फरार हो गया था। लेकिन पुलिस के बढ़ते दबाव के बाद वारदात के 4 दिन बाद प्रियांश ने आकर सरेंडर किया था, जिसे पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। लेकिन आज जो है सुबह से ही हालत जो है नाजुक बनी थी, डॉक्टर पूरी कोशिश कर रहे थे और अब जो है दुखद खबर सामने आई है कि वेदिका ने दम तोड़ दिया है।
जी जी अभिषेक, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।
ठाकुर ने फिलहाल दम तोड़ दिया है। वेदिका के मल्टी ऑर्गन फेल हो गए थे। घटना के बाद लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर रखा गया था वेदिका को। वेदिका की रीढ़ की हड्डी में गोली फंसी थी, लेकिन दुर्भाग्य था कि डॉक्टर इसे निकाल नहीं पाए। निजी हॉस्पिटल में वारदात के बाद से इलाज चल रहा था। बिल्डर ठाकुर को ऑफिस में गोली मारी थी। पुलिस ने आरोपी प्रियांश को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया है। और ये जो चश्मा लगाए सूट बूट में दिख रहा है, ये आरोपी है, इसी ने गोली मारी थी। बीजेपी नेता भी है ये, भारतीय जनता पार्टी का नेता भी है। इसका नाम प्रियांश विश्वकर्मा है। इसने गोली मारी थी वेदिका ठाकुर की और वेदिका ठाकुर की जान चली गई है। तो जाहिर सी बात है, अब पहले हत्या के प्रयास का मामला दर्ज होगा एफआईआर में, हत्या की कोशिश का मामला, लेकिन अब हत्या का मामला इसके ऊपर दर्ज होगा और होना भी चाहिए। ये प्रियांश है जिसे आप देख रहे हैं और दूसरी तस्वीर में जो आप देख रहे हैं वेदिका ठाकुर, जो अब इस दुनिया में नहीं रही। इसी हत्यारे ने गोली मारी। पहले उसे लाइफ सपोर्ट सिस्टम में रखा गया वेदिका को, और रीढ़ की हड्डी में गोली फंसी थी, लेकिन डॉक्टर निकाल ना पाए।